अज़ाए वालो आवाज जारी है शेक जी जी बोली आशेक ये कहां से आप बात कर रहा है जी ये मैं दीकर जब से बात दबाऊ हुआ, आपको call पर नाएगा? आप जी जी आप लाइन के लिए आप आदिक से लोगेगा? जी जी आपकी call hold पर है, प्रिप्याप्र प्रतीक सागरें जो call is on hold, please wait हालो शैख ये क्या बुलते हैं पीस सेंटर पर लगा है शैख पूर यह कहां से बात कर रहे हैं शैख पहले ये बदा दीजिए ना यह हजरबाद है आप सहां से बात करें जी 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 मैं मुंबै से बात करेंगा हूँ आपका नाम शैख पर मेरा नाम कली मकसर और आपके इस सेंटर का नाम क्या है शैख जी अर्दू में इसको क्या बोले लिए अर्दू में इसका नाम नहीं रखा लिया है इंगी सी में इसका नाम रखा गया है अच्छा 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 आपका नाम शैख शबीर मत्व अच्छा अच्छा बताईए कौन सा मस्ज़ा है क्या है जी शैख मस्ज़ा ये है मेरा के हमारे एक भाई साब बोल रहे थे कि हम लोग आजकल जो मस्ज़िद बनाते हैं तो हमारी मस्जऻ़ों में जो चीजों का earrings होता है मिसाल के तौर पर हम मैंड़ पर जो अजान देते हैं हमारी मस्ज़़ें में जो है वो गंबद है मिनार है हमारी मस्ज़़ों में संग मरमर है तो ये सुन्नत के खिलाव है तो मैं ये पूछ रहा हूँ था कि क्या ये सुन्नत से थाबित है शेख पहरी बात करिये है कि आप जिस तर्फीज से आपने पूशा है मा contributor host, मॉम सहर के अरो मार कि पांतर यसरी के वियों exist इति ए दे साथा है इस दर्सीत पूना करता दो dzूक्सानी केícios जसे पहले माइक का इस पेमाद बेखुद अब रहा कि इस दमारे है कि इजाद है माई का इजाद होने के बाद उसका इस्तेमान मस्चिद में किया जा रहा है और मसाजिद के अलावा दिगर मवाफिय पर भी जोपने किया जा रहा है यानि सामने वाले तक यह जूर जड़ाग में बाद रहने वाले तक वहा होगी जादा है मैं मस्चिद में जो माई लगा हूए रहता है धुसुसन वाजादर के लिए बादान का माणा ही बाद lot का माणा ही है शेख पुरा सा सुन लिजीए शेख कहने का मतलब ये है कि जब सुन्ट-थे सहाबा हमारे पास मुझूद है कि सहाबा एकराम किस तरीके से अजान दिया करते थे तो हम उस सुन्ट को क्यों ना पकरें मैं ये कहिए रहा हूँ कि सुन्ट-थे सहाबा को К्यों मिटाया जा रहा है मैं कहिरा हूँ कि सुन्ट-सहाबा को अपनाएंगे तो जाड़ा सुवाब मिलेगा ना इलहे लिल्हा कि अठीए आज आजञान नहीं दिया और वागु ओर्ब होड़ना के घुटप है हमек के जो पर फुर्ब हमारी रहा है तो हम हीमारी अजान स्हाभा की अजान की तरह तो नहीं है लेकिन फिर भी हम सहाभा फुर्रा अक्राम कि सुन्न basis के अम्ल करेंगे तो जारा सवाद मिले गा स्हाभा फूर्व मैं माइट पे कभी आजान नहीं लिए हम क्यूं दे रहे हैं तो अब मैं वही बात बता रहा था अपने अंदाज से इसाचे कि शगर समझने आप अज़े को आ जाए नहीं शेख कहने का मतलब यह है कि हमें अपने अंदाज में समझाने की या समझने की जरुवत भी नहीं शेख हमें पुरान और हजीश से समझाएंगे तो बात बने जीना शेख हाँ तो लख को क्रिफ करके उस पर जो है मसले को बढ़ा रहा है मैंने लख अज़ादाज था आप किताब सुन्त की रहा है जी जी शेख तो कहने का मतलब ये है अच खायर वह आप माईक पे तो बात हो गई शेख अच्छा आगे बढ़ते हैं ये मिनारा और मिनारा और गुम्बद ये सुन्त रसूल से शाबित है क्या शेख जी शेख तो मैं तो सुन रहा हूँ ने शेख बताईए ना ने लेकिन आप बार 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 जहें कहरे हैं बारहाद अबरहा अज़ान का माना ये है कि अपनी आवाद ये नियागान की आवाद दूर तक मुचाई जाए जहां तक मुसल्मान है अज़र इसके लिए कोई आला कोई वस्पीला इस्वान किया जा रहा है लाह वाला वो बिद्द नहीं है अबरहा साथ एक्राम अज़र इस्वान के अज़र इस्वान के लिए नहीं किया तरह लेकिन अज़र कोई माहिक के इस्वान को बिद्द पहता है मैंने जाँ आपका मामलए आपको इस्वान के मिनार और ये संग मर्मळ और इसकी अख्यश्क विए सुन्नक के मताबिख है या सुन्नक के खिलाफ है इस्ते यह साबित हो रहा है कि यह सुनत नहीं ग्रज़ें आरे समय के लिए घ्रती साथिर्थ जिटीने सरे ग्रती जिए इसमाने का यह रहुंड इसलाम खुबल इसलाम के और पिर दुनिया में उनका प्रुश्चर हुआ हिस्ता हिस्ता मुष्जिदों का सूर्ट वन लोगों अपने अन्दाबसे बनाना शुरूए या उसकी कजी उसकी आराइच या उसना अप्षा अपने अजार से बना है और वो इस तरीके से पूरी दुनिया में सहला कि मस्जिद की शक्ल वही हो गई जो तुर्कियों ने जहाचा से जार किया था तो शेक्ष फिर कहने का मतलब你 रहे के हमारी जो मस्जिदं है वो सुन्ध रसूल के मताबिक नहीं है तो पूरी मसजhte प्योस बिदत Ho जाएगी शोरी वाद सुन देजिए पूरी वाद तुरी वाद सुन दीए धरी वाद सुन करना जी जी और हदरते हैं मेरे मेरे मुझ को चाहाँ था कि का हदीश याद आ रही है मैंने गालेबन शेक खुरी से मेरी सुन लिए खुरासा मुझ को भी बोलने थी जिना शेक खुरासा मैं आपको डॉप करके आपके सवांसा जवाब कारी मिला नहीं है आपके सुन रहा हूँ आपकी सुनूंगा मैं आपने ये जो मतलब इसकी बात की तो मुझको ये थे हदीश मुझे भी याद आ रही है कि वो हदुरत अमर रदिया लाहु ताला नहों जो है बड़े-बड़े महलात को भी मतलब ना पसंद करते हैं आपके अब रहां वो पड़ी हदीश पे जो पसी तादिश हो पड़ी हदीश का मतलब यह संद के दिवाद के वो हदीश में उस हदीश पर अमन करना मुसल्मानों के लिए ज़रूरी हो जाता है जी जी तो अधिश के अंदर यह बात बताई गई है मस्थी की कजी मस्थी आराईश और से पिना ज्यादा प्फटर करना जो महल आख तरह नजर आए हैं तो मना कि आ गया है जी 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 बिलकुल तो आज के दोर में कोई भी मस्जिद है जाहे वो किसी भी मकतब ए फिक्र से तालुक रखता है किसी की भी मस्जिद सुन्ट रसूल के मताबिक नहीं है अब कहने का मतलब यह है शेख के सुन्ट रसूल को जिन्दा करने में बहुत ज्यादा सवाब है कहा गया है कि शहीरों का सवाब मिलता है तो सुन्नत रसूल को जिन्दा क्यों नहीं किया जा रहा है शेख मनारो वाली मस्जिदे बनाई जा रही है नक्षो निगार वाली मस्जिदे बनाई जा रही है और मैं आपको शहिए कि बताओ कि एक परतवा मेरी किसी से बात हुई थी तो उन्होंने कहा था कि मस्जिद में अगर मिनारा बनाओगे मस्जिद में जंगे मरमर लगाओगे मस्जिद में गुंबच बनवाओगे मस्चिद में यह सब बनाने में जो भी तुम पैसा र१ंठ कर रहोएं तो जन्नत की बशारत तो मैंने बोला भाई ये तो सुन्नत नहीं है अब जो सुन्नत नहीं है उस पे फैसा खर्ज किया जाए तो जन्नत की बशारत कैसे मिलेगी तो हराल वो सुनन इसने माज़ा शी जो रिवायत मैं आपके सामें रहती है ना अब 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 ये एक सवाल ये पैदा हो जाता है शहेद के जब हमारी मस्जिद सुन्ट रसूल के मताबिक ही नहीं है अब कुछ लोग कहते हैं के मस्जिदों का अच्छा बनाना चाहिए तो मैं बोलता हूँ भाई कि फिर नभी की मस्जिद से अच्छी मस्जिद किसी की थी किया ना नभी की मस्जिद से अच्छी मस्जिद आप तक किसी ने बनाया और ना कोई बना सकता है तो नभी की मस्जिद सबसे आली शान, नभी की मस्जिद का मकाम सबसे अलग, नभी की मस्जिद का मरतबा सबसे अलग, तो नभी ने जिस तरीके से नमाज पढ़ा मस्जिद बना करके, नभी की मस्जिद जैसी थी, नभी ने जैसा मस्जिद बनाया, उस तरीके से हमें बनान कि आपके पॉंबई कर रहे हैं जी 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 अनुट है जो आपके आज़ासे से पूंबई कर रहे हैं आज़ासे में तो यह मत्थिब होगी जाव कि जमाद की मत्थिब होगी कि आपके आज़ासे मिस्लमानों की जिस अबादी की और और वी … za-' Z dir मत्थिब बनाईगे जाए बनाईगे तो आबादी के लिए में उम्सपिर ना काती है change आप माद पर गोर करें अवे जमाने की एक्वार से अजस्थि यह ते मत्थिब ना काती होगी उह आगाज अगर 5,000 उखर बनाए जा जाता है तो 5,000 अवराद उसमें नहीं है लिए शुवानने के जुद हो वस्ट फुलोर, सिटन्ड फुलोर, सर्ट फुलोर जाता है जो अगर मज़ूरी है तो बना जाता है लेकिन आप्सक्राइर नीनार बनाना, गुम्बदे बनाना, और इसको संगे मर्मन से बज़ेशन दिशनी करना, मैं भी यह कहता हूं। मैं अज़ता हूं अपने सुख्वे में, यह सारी चीज़े नहीं करने शाए। लवज बिदत को नहीं कहता हूँ तो सारी चीज़े नहीं कहता हूँ जी जी अब कहने का मतलब यह है कि इसको हम बिदात नहीं कहें तो फिर क्या कहें नाम क्या दें इसको मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि बिदत कहना नहीं कहना मैं यह कह रहा हूँ इन चीजों से मुसल्मानों को रुख जाना चाहिए जी शेख मैं वही बोरना हूँ तो रुख आप जाहिए जाहिए जब यह सुन्नत के खिलाफ है और इससे रुखना भी चाहिए तो फिर इस चीज़ को हम नाम किस चीज़ का दें आया ये बिदात का नाम दें आया मुस्तहब का नाम दें सुन्नत का नाम तो देने हैं सकते हैं क्योंकि सुन्नत से थाबित नहीं तो फिर नाम किस चीज़ का दें नाम कोई एक दें लेकिन उसके रोकने की पोशिश करें अगर नाम ना भी दें वो समझते रोपने की निरूँ जाने की कोशिश करें बस यही काती है जी शेख कहने का मतलब यह है कि अभी क्या होता शेख अभी हम लोग क्या करते दूसरे को बिदाती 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 बोलते रहते हैं हम बोलते हैं biology कि कि कया हो वो पूशते हैं बाइ की तुमÓ ≦ या कि कूश थी? तो कहते हैं कि यह काम यह काम रसूल अला ने नहीं किया ये काम सहाब नहीं किया तो तुम क्यूं कियुकर तुम इसलिए बीदाती हो गए तो भाई ये सुवाल पैदा हो जाता कि फिर ये काम तुममस्ज breeding में कर रहा हो तो नभी ने नहीं कया और झाबी नहीं किया तो तुम भी तो भी ड़त कर रहे तो तुम भी तो भी ड़त हो गए तो हम फिर यहां पे क्या जभाभ दें तो कहने का मतलब यह है कि कहने का मतलब यह है कि कहने का मतलब यह के शरीयत तो सब के लिए यकसा है ना अब ऐसा तो नहीं है नशेख के आप मतलब आप या हम जो है अपनी जमाद को बिराती ना कहें जबके बिरात में हम मलविस हैं और दूसरी की जमाद को बिराती कहें तो कहने का मतलब है शरीयत सब के लिए यकसा है जब मस्जिद में ये बिरात और खुर चीज से सुन्नत मिट जाए मैं कहता हूँ उससे बड़ी बिदात कोई है नहीं जैसे के माइक के मसले में एक कभी कभी इखतलाफ होता है कि भाई मुकबिर मुकबिर जो है सुन्नत से साबित है जैसे मुकबिर जो आवास को पहुचाने वाली चीज़ लेकिन आज मुकबिरों को मतलब निकाल दिया है मुकबिरों का सिलसिला बंद कर दिया गया माइक पे नमाज हो रही है तो कहने का मतलब यह है कि मुकबिर जो सुन नभी के जमाने से खालिबन साबित है मुकबिर का सिल्सिला रसूल करीम के जमाने से थाबित है ना शेक तो मतलब मुकबिर का सिल्सिला सुनना से थाबित हो गया आप वही बोल रहे है कि इस पे भी इखिलाप करते है हमारे ऑलमाए एकला म भी इस बात में कभी कभी आ राएं पेश करते हैं सुननत को जिन्दा रखो माइक बहने है कि सुन्नत मिड़ रही है तो इस पे तो कलाम हो रहा तो यही बहुत सारी बात है तो fay यह माइक का सिल्सिला था अब ही कहने का मतलब ये पूरी मस्जिदे ही हमारे मतलब सुन्नतِ रसूल के खिलाब बनी हुई है तो अब कहने का मतलब ये कि हम दूसरे को बिराती कहते हैं तो हमको पहले खुद भी देखना जाएए मस्जिद ये दीनी मौामिलात है और दीनी मौामिलात में बिदात का इजाद हो रहा है मस्जिद बनाने में मस्जिद बनाने में जन्नत की बशारत है कि जिस इनसान ने मस्जिद बनाया अल्ला ताला उसके लिए जन्नत में महल बनाता है तो ये दीनी मौामला है दीनी काम है मस्ज़ित से अच्छा कों शा काम हो सकता है अब इसमें अगर विरात को अगर जगा दी जाए तो मैं कहता हूँ दीनी मौामलात में हमने विरात को एजाद कर दिया ना तो हम तु खुť विराती हो गए अब देखें कि मैंने आपके साह में वह बात रखते हैं कि आपके लाखे में तो यह मस्थिद होगी पांसो गज़ वाली और वहां पांश हजार की अबादी है खाब रोगारा नमाज ना पढ़ने आते हैं अगर जुमा में आए तो अगर एक प्रोर वाली मस्थिद इसको बन मस्थिद नभवी नमाज परने आते थे उनकी तादा कितनी होती थी तो गिल करके नहीं बता सकते हैं जो जरूर नमाज नाकाफी है जी जो अल्हार कर दो ने एक मतवा तबा ताहब एकराम के सामें ये कहा कि कौन शक्त ऐसा है जो मस्थिद के बादू अली जमीर मतान खरी जी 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 तो समझ में आ गया शेख इस अदिश से आपने जो बताया कि सहाबा एकराम खुद और सहाबा एकराम से बड़े नमाजिया आज के दूर में कौन पाया जाते हैं तो सहाबा एकराम के जमाने में नमाजियों की कस्रत हुआ कर दी थी फिर भी सहाबा एकराम ने इ अगर रमजान के मौफ़त और जुमा में आते हैं तो इस तरह नमाज को लेगे, अब आ ये बुखत और महराम का मामला, या मिनार का मामला, ये कि सरासल जो है, जुश्टियों की हिजाज है, जी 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 वही तो बोल रहा है, कि अब जितनी भी मस्जिदों में ये चीजे बनी हुई हैं, वो सब बिदाथ है, और इस बिदाथ से, इस बिदाथ में जो भी मलविस है, वो बिदाथ ही हो गया, तो हमको चाहिए कि बाई अपनी मस्जिदों से मिनारों को अटाएं, अपनी मस्जिदों से गंबदों को अटाएं, अपनी मस्जिदों से वो संगे मर्वर को अमल करें वरना दूसरे को बिदाती कहना छोड़ दें जी शेखा आप जो हैं जो हैं जमाने के रियायत की जाती है तो वही तो बात है ना कि अगर हम कहते हैं किसी दूसरे को कि भाई तुम लोग बिदाती हो यह इस तरीके से रसूल करीम के जमाने में नहीं हुआ तो वो भी तो यही जवाब देते है कि जमाने के इतिमार से बात होती है ना भाई रसूल करीम के जमाने में यह चीज़े नहीं थी और रसूल करीम के जमाने में यह चीज़े मौहिया नहीं होती थी आज के जमाने में हो रहे तो इस तरीके से की जाए थी तो फिर उस जगा ये ताविल काविल कुबूल नहीं की जाती ना, शेख मिशाल के तौर पे, मिशाल के तौर पे, जैसे के हम आपको बताते हैं जैसे इसाल-ए-सवाब, अब रसूल करीम के जमाने में इसाल-ए-सवाब का तरीका क्या था? ये कुओं खुदवाया करते थे, समझ रहें? और पानि Bowl का सद्का दिया करते थे, जो पानी जहां पे मौया नही नहीं होते ही, पानी का एंतिजाब किया करते थे तो आज भी ये काम किया जाता है लेकिन सदका का तरीका या इसाले सवाब का तरीका कई तरीके से आज लोग कर रहे हैं तो हम बहुत सारे लोग कहते हैं कि बाई जो सदका का तरीका सहाबा ने अपनाया था नभी ने अपनाया था वही तरीका अपना हो तुम अपने तरीके से मसलन क्या बोलते है कि जानवर जिबा करके इसाले सवाब करते हो वो खाना रखकर करके इसाले सवाब करते हो तो फ़ना रखकर करके इसाले सवाब करते हो तो ये तरीका नभी करीमे थाबित नहीं है तो फिर वो भी यही जवाब देते है कि भाई कहने का मतलब ये है कि आज का जमाना अलग है वो जमाना अलग था जमाने की रियायत की जा रही है लेकिन नफसे मसला जो है वो इसाले सवाब है तो इसाले सवाब जब नभी के जमाने से थाबित है तो आज भी थाबित है तो अगर हम वहां में कहते हैं कि नई जिस से नभी ने किया है वही सही करना परेगा तो फिर वो हम से कहते हैं भाई के तुम जिस तरीके से नभी ने मस्जिद बनाया वही सही तुम को मस्जिद बनाना होगा तो हमारी बोलती बनो जाती है आपके ज़ाब क्या है आपके गार जय जवाब तो जवाब नहीं है शेयक इसलिए तो आपके प्जिंद बात मिल जाएगी तो छोगो को सुनाने में और जवाब देने में अच्छी बात होगी öğret ten Bondi आप ननाऑ जे गुम्रद को ते इसंह के इंडर किवारों ने में अपने ज्याथ क्योई नागर। होतना ट्राइश तारी चीह जीहें जो हो एसी रहे क्यां आप बात कर रहे हैं। मैं अपने कामचे कहरे हो Papi स्rios did जी जी बिल्कुल ये सुन्नत से थाबित नहीं है और क्या बोलते हैं कि जो सुन्नत से थाबित ना हो और जो जिस चिस का हुकम भी नहीं दिया है रसूल करीम ने ना नभी ने कहीं पर हुकम दिया है कि गुंबत बनाओ, मिनार बनाओ, संगे मरमर लगाओ ना किसी सहाबी के आमल से ये थाबी थे तो जाइसी बात है कि ये दीन में विदात है ये दीनी काम है, ये दीनी मुआमला है और लोग इसको सवाब समझ के करते हैं उसका भी नक्षा बदल गया देख लिजिए ना, सुन्नत रसूल के खिलाब लोगों ने बदल दिया जी जी तो ये वो भी एक विदा आज मस्जिद नववी का जो नक्षा है मस्जिद हराम का जो नक्षा है वो भी सुन्ट रसूल के खिलाफ है सहाबा के अमल के खिलाफ है वो भी एक विदात में मुलविस कर दिया गया उसको तरह भी ऊपने और नहीं हमारे कर अका से इंड़िता प्रखाने के लिए तो जोरे कभरी और जवाने से बात करें तो आप मुला मुझार, अमद्यूद, उची तरह जाने के वह प्रखा हुआ है। लुपार, नुक्बस में और सब्रिव करेएं जैने चाहिए कि ऐमें से पहते हैं। यह यह इस तो गुंबद है या इसको रोजय आपके ख़वर के उपर जिन्दफ कहा जाता है। यह इस गुंबद आप लोगों ने रख था कि उन्होंने चाहिए कि इस तारे मुप्धों को जोह मुनादिल कर दिये जाए। और यह इस तो गुंबद आपके ख़वर किया ना कहने का मतलब यह है शेक के हम यह बोल रहे हैं कि आप देखिए कि जब सुरूदी हुकूमत आई तो सुरूदी हुकूमत ने सबसे पहले तो यह बीड़ात इजाद किया कि हरवे हिजाज मुकद्दस जो हिजाज शरीफ कहा जाता था उसका नाम तब्दील करके सुरूदीया रख दिया यह बीड़ात इजाद किया दूसरी बात यह है कि मस्जिदों में बीड़ात पैदा कर दिये अब देखिए कि गुमबद के गुमबदों को गिरा दिया मस्जिदों को कुन गिराएगा अब कुमबदों के लिए आपके क्या रखना चाहिए यह बीड़ात है तो यह बीड़ात है तो उस बीड़ात से नफरत इस बीड़ात से महबद क्यों है कायना मतलब यह है कि मैंने पहले ही आपको काता शरौयएट सब के लिए यकसा है शरौयएट सब के लिए यकसा है तो जब ये पीड़ात है तो हमें चाहिए कि सरौदी हकूमत के जिरे इहतेमाम आज जितनी भी मसजिदे चल रही है उन सारी मस्जिदों से नक्षो निगार को मिताए, संग मरमर को मिताए, गुंबदों को गिराए, रसूल करीम के मताबिक, रसूल करीम के जमाने में जैसी मस्जिदे थी, वैसी मस्जिदों की तामीर करवाए, जो मैंने उनसे सवाल किया, तोनों ने कहा कि देखे, सारे मक्ष जी जी वो तो तारीख पता है मुझे के गिरा दिया गया यही तो हम कह रहें ना शेख शेख में आप जो कहना चाह रहे हैं वो तो हम समझ गए कि तारीख में पता है कि गुंबदे मजारात को गिरा दिया गया है जी जी ये आप आपने जो बात कहिए है उसकी तरफ निशान दी हो गए शेख जी जी आप शेख सुनाइए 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 कोई बात वाय। थे तरफ निशान दी कर दीजाता है। उन्हों ने चाहितो है सारे मत्मरों उन्यार कि वह शेख अधियो कर दिया। लेकिन अगर उसको हटा दे तो मामला गया तुरी दुनिया में सहल्चा मजग गया होता हम इस बार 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 ये शोशा छोड़ा जाता है कि रसूल करीम सलालाहु आलिही वसल्म के मजार के वोपर जो गुम्बद है उसको मिस्मार किया जाए या उसको तोड़ा जाए या उसको हटाया जाए इस पे मिटिंगे होती है इसमें मनसूबे मनते हैं मगर कहने का मतलब यह है शाय कि मस्जिदों में जो गुम्बद हैं उसके तोड़ने के और उसको हटाने के मनसूबे कब बनेंगे जिसके इसके इबादत लोगों ने जोन दिया है गुम्बदे नबी से अल्ला की रसूल की खबर के ओपर जो गुम्बदे ख़जरा जिसको कहा जाता है वो तो मजार के ओपर ही है लोगों का इसक्राम से इतना ज्यादा दूर गया है अब जाहिर सी बात है जिस चीज़ को निस्बत रसूल करीम की जात से हो जाती है तो रसूल करीम के चाहने वाले उस निस्बत का इहतराम करते हैं अब जाहिर सी बात है कि रसूल करीम को मदीना को जब तक रसूल करीम की जात से निस्बत नहीं थी तो मदीने का मुकाम नहीं था लेकिन जब मदीने को निस बता हो ज़िए तो अब उस मदीने का नाम भी लोग अदब से लिया गरते हैं कहते हैं मदीना शरीफ यहां इसक्राम शहलिए है जी शेक मैं तो वही बोल रहाँ ना शेक जब गुम्बद खजरा को तोड़ने की बात की जाती है और उसको विदधिते ताबीर किया जाता है तो मैं यही कह रहाँ शेक के शराइयत सबके लिए एक्सा है जब उसको तोड़ने की पलामिंग होती है तो जितनी भी मस्जिदों में गुंबद है और जिन जिन लोगों ने ये विदात इजाद किया है सब को पहले तोड़ा जाए उसके बाद गुंबद खद्रा की तरफ मनसूबे मनाए जाए जी सब को तोड़ा जाए तो पहले हमेशा तोडने की बात गुम्मद खद्रा की होती है और दूसरे की तोडने की बात ही नहीं होती है आज तक किसी पेपर में नहीं पड़ा किसी इंटर्वियू में नहीं पड़ा किसी आलिम की जबानी हमें सुनने नहीं मिला कि वो मस्जिद नववी के मिनार को तोड़ने की बात कर रहे है या मस्जिद हराम के मिनार को तोड़ने की बात कर रहे है मैंने कभी नहीं सुना शेख जी जी सबको मुनहादिम करना चाहिए और सबको सुन्ट रसूल के मताबिक नभी के जमाने में यह इसी मस्जिदे थी वैसी मस्जिद बनाना जाएए तब तो हम समझेंगे ना शाहिए कि हाँ वाकई में कुरान और सुन्नत की तालीम को आम करने की बात हो रही है कुरान और सुन्नत पे अमल करने की बात हो रही है ये क्या है कि हम दूसरे को बिद्धती कहते हैं और खुद बिद्धत में मुल्विस हैं खैर शेख आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा आपका वक्त लिया है उसके लिए माज़रत चाहूंगा अच्छा शेख मैं आपसे एक अजाज़त चाहूंगा अजाज़त ये है कि अभी जो हमारी और आपकी गुफटगू हुई इस गुफटगू को अपने भाईयों को हम सुना सकते हैं ताके उनको भी कुछ नसियत मिले जी चलिए शेख अजाज़त चाहूंगा